एक कहावत है कि राजनीति में कभी भी सामान्य स्थिति नहीं आती है। यही हकीकत है और ऐसा सिर्फ हमारे ही देश में नहीं है, बल्कि पूरब से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, हर जगह राजनीति हमेशा उथल-पुथल की स्थिति में ही रहती है। अब ऐसा ही एक संदेश वर्ल्ड पावर अमेरिका से भारत के लिए निकलकर सामने आया है। गौरतलब है कि इन दिनों अमेरिका में राष्ट्रपति पद को हथियाने के लिए उम्मीदवारों की तेज दौड़ चल रही है। इस दौड़ का हिस्सा पूर्व राष्ट्रपति और भारत के अच्छे मित्र माने जाने वाले donald trump भी हैं। खासतौर से donald trump 2014 से लगातार भारत के प्रधानमंत्री के पद पर बने narendra modi के अच्छे मित्र माने जाते हैं। सोशल मीडिया पर कई बार उनकी दोस्ती के किस्से भी सुनाए जाते हैं, पर इतनी मीठी मित्रता में अब कहीं न कहीं हल्की हल्की कड़वाहट सी आने लगी है। जी हाँ, इसके पीछे का क्या कारण है और ये कड़वाहट क्या है, आइए बताते हैं। वर्ल्ड पावर माने जाने वाले अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति donald trump ने सत्ता में आने पर पारस्परिक कर लगाने का संकल्प लिया है। साथ ही उन्होंने आरोप लगाया कि सभी प्रमुख देशों में से भारत विदेशी उत्पादों पर सबसे अधिक शुल्क लगाता है। donald trump बीते गुरुवार को डेट्रॉइट में प्रमुख आर्थिक नीति पर अपना राजनीतिक भाषण दे रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा, donald trump का पारस्परिक कर एक राजनीतिक एजेंडा। शायद अमेरिका को फिर से असाधारण रूप से समृद्ध बनाने की मेरी योजना का सबसे महत्वपूर्ण तत्व पारस्परिकता है। ये एक ऐसा शब्द है जो मेरी योजना में बहुत अहम है, क्योंकि हम आमतौर पर शुल्क नहीं लगाते। मैंने वो प्रक्रिया शुरू की थी वैन और छोटे ट्रक आदि के साथ, वो बहुत बढ़िया थी। आगे donald trump ने कहा, पारस्परिक कर पर donald trump ने भारत को घेरा। हम वास्तव में शुल्क नहीं लगाते हैं। चीन 200% शुल्क लगाएगा, ब्राजील बड़ा शुल्क वसूलता है। हालांकि इनमें से सबसे अधिक शुल्क भारत लेता है। भारत बहुत अधिक शुल्क वसूलता है। भारत के साथ हमारे बहुत अच्छे संबंध हैं, खासतौर पर नेता यानी प्रधानमंत्री narendra modi के साथ। वो एक महान नेता हैं, महान व्यक्ति हैं, वास्तव में महान व्यक्ति हैं। उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है, लेकिन वो शायद काफी शुल्क लेते हैं। बता दें कि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति donald trump की ये टिप्पणी इस सप्ताह की शुरुआत में प्रधानमंत्री narendra modi की प्रशंसा करने के बाद आई है। donald trump ने प्रधानमंत्री narendra modi को सबसे अच्छा इंसान करार देते हुए भारतीय नेता को अपना मित्र बताया था। अमेरिका के राष्ट्रपति पद के लिए रिपब्लिकन उम्मीदवार donald trump ने कहा था, मोदी के साथ उनके बहुत अच्छे संबंध हैं। वहीं donald trump ने कहा, अगर वो दोबारा राष्ट्रपति बने तो इजराइल और अमेरिका के बीच के रिश्ते पहले से भी ज्यादा मजबूत होंगे। trump ने फ्लोरिडा में एक कार्यक्रम के दौरान कहा कि अगर मैं फिर से राष्ट्रपति बनूंगा तो अमेरिका एक बार फिर से पहले से कहीं ज्यादा मजबूत और एकजुट होगा। उन्होंने कहा कि वो यहूदी देश इजराइल और अमेरिकी यहूदी समुदायों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं। बात इस तथ्य पर भी करना जरूरी है कि donald trump जिस पारस्परिक कर को लेकर भारत की आलोचना कर रहे हैं, असल में वो पारस्परिक कर क्या होता है और भारत में इसे किस तरह अप्लाई किया जाता है।
तो आइए सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि पारस्परिक कर क्या होता है। पारस्परिक कर या म्यूचुअल फंड कर म्यूचुअल फंड्स द्वारा लगाए जाने वाला एक प्रकार का कर है। ये कर म्यूचुअल फंड्स के लाभांश यानी डिविडेंड और पूंजीगत लाभ यानी कैपिटल गेन पर लगाया जाता है। अब ये बताते हैं कि भारत में इसे कैसे अप्लाई किया जाता है। भारत में पारस्परिक कर की दरें विभिन्न कारकों पर निर्भर करती हैं, जैसे कि आय की श्रेणी, निवेश का प्रकार और व्यक्तिगत या कॉरपोरेट करदाता की स्थिति। भारत में म्यूचुअल फंड्स यानी पारस्परिक कर के लाभांश और पूंजीगत लाभ पर कर की दरें कई प्रकार की होती हैं। नंबर 1, लाभांश पर कर। म्यूचुअल फंड्स द्वारा घोषित लाभांश पर 10% की दर से डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स लगाया जाता है। नंबर 2, पूंजीगत लाभ कर। म्यूचुअल फंड्स में निवेश की बिक्री से होने वाले पूंजीगत लाभ पर कर की दरें निम्नलिखित हैं। नंबर 1, अल्पकालिक पूंजीगत लाभ जो एक वर्ष से कम की अवधि में है, उस पर 20% की दर से। नंबर 2, दीर्घकालिक पूंजीगत लाभ जो एक वर्ष से अधिक अवधि में है, उस पर 10% की दर से। बता दें कि ये कर म्यूचुअल फंड्स द्वारा निवेशकों को दिए जाने वाले लाभ पर लगाया जाता है, न कि निवेशकों की आय पर। अब ऐसे में donald trump की बात कितनी कारगर साबित होती है, आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।